Hello everyone, very warm welcome to my channel Learning with Komal. आज की वीडियो में लेकर आई हूँ residential status of company and huf. इससे पहले मैंने रेजिडेंशियल स्टेटस इंडिविजुअल का किस तरीके से आप डिटरमाइन कर सकते हैं उसके ऊपर एक वीडियो बनाया था। I hope you have watch that video. अगर आपने वो वीडियो वॉच नहीं करी है तो प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर वॉच करें आप लोग। सबसे पहले वही वॉच करें, देन आप कंपनी एंड huf, huf को स्टडी करें एंड वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उस वीडियो का लिंक दे दूंगी। प्लस आपके लिए मैं एक playlist भी रेडी कर रही हूँ इनकम टैक्स की, जिसमें आप सीरियल वाइज अकॉर्डिंगली सारे क्लासेस ले पाएंगे इनकम टैक्स की। तो आप playlist सेक्शन में हमारी ये playlist चेक कर सकते हैं। इवन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया हुआ है, आप देखें ज़रूर एक बार। चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक ज़रूर करें वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक वीडियो को शेयर करें आप लोग प्लीज़। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, सबसे पहले हमें गिवन है residential status of a company. तो अगर मैं बात कर रही हूँ कंपनी की, तो हमने प्रीवियस वीडियो में कुछ पढ़ा था जिसका नाम था कि आप रेजिडेंशियल स्टेटस को तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हो। पहली थी ऑर्डिनरी रेजिडेंट, जिसको आप ओ आर बोलते हो। दूसरी थी नॉन रेजिडेंट, या तो वो इंडिया का रेजिडेंट है या वो इंडिया का रेजिडेंट नहीं है, नॉन रेजिडेंट है। और तीसरी एक कैटेगरी थी जिसका नाम था N R N O R, resident but not ordinary resident. ठीक है, ये हमने इंडिविजुअल के केस में पढ़ा था। बट अगर मैं बात कर रही हूँ कंपनी की, तो कंपनी के केस में, कंपनी के केस में आपका सिर्फ और सिर्फ ऑर्डिनरी होगा। या तो कोई कंपनी एक ऑर्डिनरी रेजिडेंट कहला सकती है या फिर एक कंपनी नॉन रेजिडेंट कहला सकती है। यानी कि कंपनी का रेजिडेंशियल स्टेटस कभी भी आर एन ओ आर नहीं होगा। या तो एक कंपनी ओ आर कहलाएगी यानी कि ऑर्डिनरी रेजिडेंट कहलाएगी, या फिर एक कंपनी का स्टेटस नॉन रेजिडेंट होगा। तो आई होप ये बिल्कुल क्लियर है आपको। तो सबसे पहले कौन सी कंपनीज ऑर्डिनरी कहलाती हैं और कौन सी कंपनी नॉन रेजिडेंट कहलाती हैं। <clears throat> तो सबसे पहले बात करेंगे इंडियन कंपनीज जो कि कंसिस्टेंटली अपने इंडिया के बॉर्डर्स में ही सारा काम कर रही हैं, सब कुछ इफेक्टिवली अपना मैनेजमेंट कर रही हैं कंपनी का, और इफेक्टिवली इंडिया के बॉर्डर्स में ही वो सारा काम कर रही हैं, उनको हम इंडियन कंपनीज बोलते हैं। और इंडियन कंपनीज का रेजिडेंशियल स्टेटस होता है ऑर्डिनरी रेजिडेंट। वहीं अगर मैं बात करूं फॉरेन कंपनी की, अगर कोई फॉरेन कंपनी इफेक्टिवली, एफिशिएंटली एंड मैनेज हो रही है इंडिया में ही throughout the preceding years, India में ही वो एफिशिएंटली अपना काम मैनेज कर रही है सारा, तो वो फॉरेन कंपनी भी इंडियन रेजिडेंट कहला सकती है किसी पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर के लिए। और दूसरी बात, if a foreign company's place of effective management was not located in India during the previous year, it is classified as non resident. अगर उस फॉरेन कंपनी का इफेक्टिव मैनेजमेंट इंडिया में लोकेटेड नहीं है, यानी कि वो सारे काम जो है वो, अ, बाहर से कर रहे हैं, उसका जो कंट्रोल एंड मैनेजमेंट है वो किसी दूसरी कंट्री से हो रहा है, इंडिया से नहीं हो रहा है प्रीवियस ईयर में, तो उसका रेजिडेंशियल स्टेटस नॉन रेजिडेंट कहलाएगा, यानी कि वो रेजिडेंट नहीं कहलाएगी, वो नॉन रेजिडेंट कहलाएगी। यही मैं बात करूँ, even if there is the slightest possibility, थोड़ी सी भी अगर पॉसिबिलिटी है किसी फॉरेन कंपनी की being manage effectively from a location outside India, तब भी, तब भी वो नॉन रेजिडेंट ही कहलाएगी। मतलब अगर ऑर्डिनरी रेजिडेंट का रेजिडेंशियल स्टेटस आप किसी कंपनी को दे रहे हो तो इट मीन्स कि उसका प्रीवियस ईयर में प्लेस और, अ, कह सकते हैं कि प्लेस ऑफ इफेक्टिव मैनेजमेंट जो है वो इंडिया में ही लोकेटेड होना चाहिए, तभी वो ऑर्डिनरी रेजिडेंट कहलाएगा। अगर उसका, अ, place of effective management control जो है किसी आउटसाइड कंट्री से हो रहा है तो वो नॉन रेजिडेंट की कैटेगरी में आएगी। दैट्स इट। तो ये था हमारा residential status of company. अगर मैं बात करूँ huf की, जिसको हम बोलते हैं Hindu undivided family, Hindu undivided family का रेजिडेंशियल स्टेटस आप किस तरीके से डिटरमाइन करोगे, सेक्शन, सेक्शन 6 सबसेक्शन 2 के अकॉर्डिंग। तो देखो huf भी इन्होंने बोला, huf को आप इंडिविजुअल से जैसे आप करते थे, इंडिविजुअल, इंडिविजुअल को आप तीन कैटेगरी में डिवाइड करते थे, रेजिडेंट चाहे वो ऑर्डिनरी हो चाहे वो नॉट ऑर्डिनरी हो, प्लस नॉन रेजिडेंट, यानी कि तीनों ही कैटेगरीज huf के केस में आएँगी, बट इंडिविजुअल जैसा नहीं होगा, यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस आएँगे। देखते हैं क्या चेंजेस हैं। सबसे पहले बात करेंगे कि huf is said to be resident in India in any previous year in every case except where during that year the control and management of its affair is situated wholly outside India. अब इसका यही मतलब है कि जैसे हमने कंपनी के केस में पढ़ा कि हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का भी एक बिजनेस है, फैमिली बिजनेस बोल सकते हो, एक बिजनेस है। अगर उस बिजनेस का कंट्रोल और मैनेजमेंट इंडिया में हो रहा है तो तो वो रेजिडेंट कहलाएगी। अगर उसका कंट्रोल एंड मैनेजमेंट पूरी तरीके से आउटसाइड इंडिया हो रहा है तो वो नॉन रेजिडेंट कहलाएगी। सिंपल सी बात। तो when is huf said to be a non resident? जब एक huf का नॉन रेजिडेंट तब कहलाती है जब उसका कंट्रोल और मैनेजमेंट जो है वो पूरा का पूरा इंडिया से बाहर यानी कि किसी और कंट्री से हो रहा है, तब वो नॉन रेजिडेंट है। अगर इंडिया में हो रहा है तो तो ऑर्डिनरी रेजिडेंट, अगर इंडिया में नहीं हो रहा कहीं और कंट्री में हो रहा है तो नॉन रेजिडेंट। तो in other word it will be non resident in India if no part of the control and management of its affair is situated in India. यहाँ पे इन्होंने बोला कि पूरी तरीके से वो कंट्रोल एंड मैनेजमेंट किसी और कंट्री से हो रहा है तो वो नॉन रेजिडेंट है। अगर, अगर huf का कंट्रोल और मैनेजमेंट होली, एक होता है होली वर्ड पूरी तरीके से और एक होता है पार्टली। होली और पार्टली की अगर मैं बात कर रही हूँ, दोनों अगर इंडिया से हैं, दोनों में से कोई भी अगर एक इंडिया से है तो वो ऑर्डिनरी की कैटेगरी में भी आ जाएगा। लाइक अगर पार्टली यानी कि, अ, पार्ट, कुछ part of control and management India से हो रहा है और कुछ पार्ट ऑफ कंट्रोल किसी और कंट्री से हो रहा है, तब भी वो ऑर्डिनरी रेजिडेंट की कैटेगरी में आ जाएगा, वो नॉन रेजिडेंट की कैटेगरी में नहीं जाएगा। ये बात आप ध्यान रखें। सिर्फ और सिर्फ एक ही कंडीशन में huf नॉन रेजिडेंट की कैटेगरी में आएगा, वो एक कंडीशन यही है कि उसका पूरी तरीके से कंट्रोल एंड मैनेजमेंट होली आउटसाइड इंडिया होगा, तब उस केस में huf नॉन रेजिडेंट कहलाएगा। ठीक है, और रेजिडेंट की अगर मैं बात करूं, रेजिडेंट की अगर मैं बात करूं तो huf shall be said to be resident, और जिसे हम ऑर्डिनरी रेजिडेंट भी बोलते हैं, अगर उसका कर्ता, कर्ता मतलब होता है हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का जो मेन पर्सन है, मुखिया भी आप इसको बोल सकते हो, कर्ता, कर्ता मतलब वही सारा कुछ देख रहा है। Of the huf satisfy both the following condition, उसका कर्ता अगर ये दो जो हमने कंडीशंस पढ़ी थी अगर इसको वो सेटिस्फाई करता है, याद आई ये कंडीशन, ये कंडीशन है हमारी एडिशनल कंडीशंस। एडिशनल कंडीशंस में हमने क्या पढ़ा था कि कर्ता जो है वो कम से कम पिछले दस सालों में दो साल इंडिया में स्टे किया होना चाहिए, और दूसरा पिछले सात सालों में उसका स्टे सात सौ बीस दिन एटलीस्ट इंडिया में होना चाहिए। अगर वो ये दो बेसिक कंडीशन को पूरा करता है तो वो huf का जो स्टेटस है, residential status, वो ऑर्डिनरी रेजिडेंट की कैटेगरी में आएगा। तो अगर मैं बात करूं कि अगर इन्होंने बोला नॉट ऑर्डिनरी. मैंने आपको बताया कि तीन कैटेगरी होती है, एक होती है ऑर्डिनरी की कैटेगरी, एक होती है आर एन ओ आर यानी कि resident but not ordinary resident, और तीसरी कैटेगरी होती है एन आर। अभी, अभी तक हमने दो चीज़ें स्टडी कर ली, हमने ओ आर पढ़ लिया कि ऑर्डिनरी रेजिडेंट कैसे हो सकता है और हमने नॉन रेजिडेंट कैसे हो सकता है, ये दोनों चीज़ें हमने पढ़ ली है। अब ये जो बीच वाली कैटेगरी है huf के लिए, ये कैसे एप्लीकेबल होएगी, इसकी बात करेंगे अब कि भाई वो रेजिडेंट तो है लेकिन नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट है, किस केस में ऐसा होगा। तो बात करते हैं कि huf जो कि इंडिया का रेजिडेंट तो है लेकिन नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट कहलाएगा उस कंडीशन में जिसमें कर्ता ने जो अभी हमने कंडीशंस पढ़ी एडिशनल कंडीशन, उनमें से अगर उसने एक भी कंडीशन को सेटिस्फाई ना किया, यानी कि ये जो अभी हमने दोनों कंडीशंस पढ़ी इन दोनों को ही सेटिस्फाई करना जरूरी है, दोनों को। मान लो एक कर दी और दूसरी नहीं करी तो इस केस में वो आर एन ओ आर कहलाएगा, यानी कि resident but not ordinary resident. ऐसी दोनों ही नहीं करी तब भी वो आर एन ओ आर ही, ठीक है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक। इंडिविजुअल वाला जो रेजिडेंशियल स्टेटस वीडियो डाला था वो ज़रूर देखना, बहुत ज़्यादा उससे भी क्लैरिटी मिलेगी। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। Thank you so much.